नवरात्रों और त्योहारों के मौसम में चुनावी माहौल भी गरमाया हुआ है। विधानसभा उपचुनाव को लेकर पच्छाद हॉट सीट बनकर सामने आया है, जहां पर बागी हुए नेता आशीष सिक्टा ने नामांकन वापस ले लिया, जबकि दयाल प्यारी अपने निर्णय पर अड़िग रही। दयाल प्यारी से मुख्यमंत्री और सतपाल सत्ती ने व्यक्तिगत रूप से बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन दयाल प्यारी ने नामांकन वापस नहीं लिया। जब Live Times TV के news एडिटर रविंद्र पंवर ने भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतपाल सत्ती से उनका इस बारे में पक्ष जानना चाहा तो सतपाल सत्ती ने कहा कि पहले दयाल प्यारी ने विड्रॉल करने को कहा था, लेकिन बाद में नामांकन वापस नहीं लिया। उनका मानना है कि वो नहीं मानी तो क्या हुआ, यहां पर अध्याय खत्म होता है, वो अपना काम करेंगी, हम अपना काम करेंगे। साथ ही में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता व सहकारिता मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल का कहना है कि जो लोग पहले भी पार्टी को छोड़कर गए हैं उनका हश्र क्या होता है वो तो जग जाहिर है। पार्टी के खिलाफ दयाल प्यारी ने निर्णय लिया है और कड़ा जवाब पार्टी उनको देने वाली है। अगर वो पार्टी के शीर्ष नेताओं की बात मान लेती तो उनके लिए पार्टी में स्थान होता, लेकिन जो पार्टी को ठुकराएगा वो जरूर पछताएगा।
अब हम चलेंगे सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल के पास, जो बताएंगे कि उनके क्षेत्र में किस तरह से चुनाव प्रचार कर चल रहा है और उनकी क्या स्ट्रेटेजी यहां पर चुनाव की है। डॉक्टर राजीव सैजल, कृपया बताएं कि किस तरह से भाजपा यहां पर प्रचार में जुटी है और इस सीट को निकालने का प्रयास किया जा रहा है। डॉक्टर राजीव सैजल।
भारतीय जनता पार्टी एक कैडर बेस्ड पार्टी है, कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और इस पार्टी में सर्वाधिक महत्व किसी का है तो वो कार्यकर्ता का है और हमारा चुनाव जो है वो कार्यकर्ता के बलबूते जो है वो लड़ा जाता है। लेकिन हर्ष का विषय ये है, केंद्र में मोदी जी का नेतृत्व है और मोदी जी का व्यक्तित्व, उनका कर्तृत्व जिस प्रकार से पूरे देश और विश्व में मोदी जी ने एक अपनी पहचान बनाई है, हमारे देश की पहचान बनाई है, तो उनका भी चेहरा है, उनका भी नाम है, उनके द्वारा किए गए काम हैं। और ठाकुर जयराम जी जो कि हमारे प्रदेश में हमारे सामान्य मुख्यमंत्री हैं, नौजवान मुख्यमंत्री, और उनका भी दो साल का जो स्वर्णिम कार्यकाल रहा है, जिस प्रकार से दो वर्ष तक उन्होंने बेहतरीन काम किया है, तो ये सब चीज़ें जो हैं इस चुनाव में नरेंद्र मोदी जी, ठाकुर जयराम जी, उनके द्वारा किए गए काम और हमारे कार्यकर्ता की शक्ति।
सैजल साहब, मैं आपसे एक बात विशेष तौर पर जानना चाहूँगा। जाहिर है बहुत दिनों से चुनाव की गतिविधियां चली है और कोई ना कोई मनमुटाव होता ही रहता है, लेकिन इस बीच जो आपके आशीष सिक्टा जी ने अब आप लोगों ने मना लिया है, उनके समर्थक जब उन्होंने नॉमिनेशन किया था तो वो हम मान रहे हैं और हम जानते हैं और सारे दर्शकों ने भी देखा है कि वो सरकार और मुख्यमंत्री के खिलाफ नहीं बोल रहे थे, लेकिन उनका जो एक सूत्रीय कार्यक्रम था वो आवाज़ उठा रहे थे। जो यहाँ से आपके विधानसभा में आपके साथी रहे हैं सुरेश कश्यप जी और अब सांसद बने हैं, वो उनके खिलाफ कह रहे थे, उनकी कार्यप्रणाली पर उंगली उठा रहे थे। तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि ऐसा उनके प्रति।
क्योंकि वो दो बार यहाँ से चुनाव जीत चुके हैं, तो उनके प्रति, और तीसरा चुनाव उन्होंने लोकसभा लोकसभा का भी जीता है, तो उनके प्रति ऐसा क्या रोष था युवाओं में कि आशीष सिक्टा को युवाओं के चेहरे के तौर पर विधानसभा चुनाव उपचुनाव में उतरना पड़ा और ऐसी बातें हुई, और आज भी लगता है कुछ मनमुटाव उन्हीं कार्यकर्ताओं में आपस में हुआ, तो सुरेश कश्यप के खिलाफ ऐसी क्या बात थी?
मुझे लगता है कि व्यक्ति जब निर्वाचित होकर के किसी महत्वपूर्ण पद पर पहुंचता है सरकार में या संगठन में, तो उससे बहुत लोगों को अपेक्षाएं होती हैं, और जब अपेक्षाएं पूर्ण ना हो तो स्वाभाविक है कि उस व्यक्ति से कई बार जो है नाराज़गी भी हो जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि नाराज़गी का कारण यही रहा होगा, और ये क्षणिक नाराज़गी होती है, ये कोई स्थायी नाराज़गी नहीं होती कि जो हमेशा रहने वाली नाराज़गी है। कुछ समय के लिए नाराज़गी हो सकती है, परिवार में भी परिवार के मुखिया के साथ कई बार जो है परिवार के लोगों के मन मुटाव हो जाते हैं, तो यही चीज़ जो है ये पार्टी में भी अप्लाई करती है, तो उसको सुलझा लिया जाता है। और जैसा आपने देखा, पार्टी हमारे संगठन ने, परिवार ने जिस तरह बैठ करके भाई आशीष सिक्टा जी और उन्होंने भी बात को माना है संगठन की, जिससे ये प्रमाणित होता है कि वो पार्टी के और संगठन के सच्चे सिपाही हैं। तो सारी बात सुलझा ली गई है प्रेमपूर्वक, अब आप कोई मनमुटाव किसी से भी नहीं है।
सैजल साहब, एक बात और आपसे पूछनी है। अब जैसे कि आशीष सिक्टा को आपने मना लिया है, लेकिन दयाल प्यारी है अभी भी चुनाव मैदान में है, और दयाल प्यारी एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने पंचायती राज में बहुत सारा काम किया और बहुत समय तक वो आपसे जुड़ी रही है। इन उपचुनाव में दयाल प्यारी पार्टी स्तर पर और मतदान में कितना इफेक्ट करेगी आपके प्रत्याशी पर?
हाँ, उन्होंने लगता है चुनाव लड़ने का जो है उन्होंने लिया है और पार्टी के खिलाफ उन्होंने चुनाव लड़ने का निर्णय लिया है। मैं ये कहना चाहता हूँ, पार्टी की जो ताकत है, पार्टी की जो शक्ति है, पार्टी का जो कैडर है, वो हमेशा पार्टी के साथ चलता है। ये पूर्व में भी हमने कई चुनावों में देखा, लोग पार्टी से बागी होकर के पार्टी के खिलाफ गए, लेकिन उनका हश्र क्या हुआ तो वो इतिहास के पन्नों में दर्ज है। ऐसा ही यहाँ पर भी होने वाला है। कड़ा जवाब जो है वो पार्टी का संगठन, हमारी पार्टी की शक्ति जो है ऐसे लोगों को देने वाली है। और बेहतर होता मेरे विचार से तो अगर वो पार्टी के संगठन के हमारे शीर्ष नेतृत्व का हमारा कहना मानती तो पार्टी में भविष्य सब लोगों के लिए है, स्थान सब लोगों के लिए है और सम्मान सब लोगों के लिए है। अगर कोई उस स्थान और सम्मान को ठुकरा दे तो मैं समझता हूँ उसके लिए कहीं स्थान बचता नहीं है।
डॉक्टर राजीव सैजल ने बहुत खूब कहा है और पार्टी का क्लियर स्टैंड इन्होंने बताया है कि जो पार्टी से बगावत करके बाहर गया है उन्हें जनता और पार्टी का काडर खुद ब खुद बताएगा। सत्ती जी, हम आपसे जानना चाहते हैं और सारे दर्शक himachal प्रदेश की जनता देखना चाहती है कि जो राजनीतिक घटनाक्रम था इसमें दरअसल क्या हुआ और किस तरह का ये संदेश गया, जिसे आप क्लियर करें और जनता को बताएं कि पार्टी स्तर पर आप लोगों ने क्या किया।
आज नॉमिनेशन को विड्रॉल का अंतिम दिन था, विड्रॉल की अंतिम तिथि थी। हमारे दो कार्यकर्ताओं ने भावनाओं में बह करके आज़ाद उम्मीदवार के रूप में नामांकन दाखिल किया था, जिसमें दयाल प्यारी जी और उनके साथ आशीष सिंगटा जी, दोनों से पार्टी के नेताओं की बातचीत हुई, स्थानीय कार्यकर्ताओं की बातचीत हुई कि पार्टी के इस वैचारिक संघर्ष में दोनों पार्टी का साथ दें, रीना कश्यप जी जो हमारे प्रत्याशी हैं उसको जिताने में सहयोग करें। पिछले कल जो फाइनल हो गया था कि आज दोनों विड्रॉल करेंगे और आज आशीष सिंगटा जी ने विड्रॉल किया और उसके साथ साथ दयाल प्यारी जी, यहाँ जो मुझे जानकारी है, पिछले कल बातचीत होने के बाद उन्होंने कहा था कि मैं सुबह राजगढ़ पहुंचूंगी और वहाँ विड्रॉल कर लूँगी, और उसके बाद उनसे संपर्क नहीं हो पाया, बातचीत नहीं हो पाई उसके बाद कि वो कहाँ है। तो जानकारी ये मिली है कि उन्होंने विड्रॉल नहीं किया है। ये आदमी की व्यक्तिगत इच्छा है, हम तो रिक्वेस्ट कर सकते हैं अपने कार्यकर्ता से कि वो पार्टी के साथ चले, विचार के साथ चले। उन्होंने नहीं विड्रॉल किया तो वो उनकी अपनी व्यक्तिगत इच्छा है। इसलिए हम सब लोगों ने किसी को कोई अगवा नहीं किया था, किसी को कोई पकड़ा नहीं था, किसी को कोई अपने पास नहीं रखा था। वो स्वयं बातचीत करने हमारे पास, मेरे साथ तो वो फोन से हुई थी, कुछ नेताओं के साथ व्यक्तिगत रूप से हुई है। उन्होंने नहीं विड्रॉल किया। अब जहाँ अध्याय समाप्त होता है, अब आगे वो अपना काम करेंगे, हम अपना काम करेंगे।
अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आशीष सिक्टा जो आपके दूसरे उम्मीदवार थे, दूसरे नामांकन जिन्होंने आजाद उम्मीदवार पर के तौर पर किया था, उन्हें मान मनोबल से आपने मना लिया है, तो सिक्टा के साथ क्या आपकी बातचीत हुई है, किन शर्तों पे या किस आधार पे उन्होंने नाम वापस लिया है, कृपया वो भी आप जनता को बताएं।
उसमें ऐसा है कि शर्त तो इसमें कोई नहीं होती है, सिर्फ उनको पार्टी के विचार का और अपने परिवार का ब्यौरा दिया जाता है, उसका बताया जाता है कि भैया आप लोग पार्टी के साथ चलें, पार्टी अब चुनाव लड़ रही है, युद्ध में है, तो युद्ध में कोई भी साथी सैनिक छूटना नहीं चाहिए। तो उसके नाते दोनों ने कल माना था कि हम सब लोग पार्टी के फेवर में हैं, कुछ भावनाएं हमारी आहत हुई हैं, हम भी टिकट चाहते थे, हमने कहा कोई नहीं, ये ये नेचुरल है, इसमें अनेकों लोगों के साथ ऐसा कई बार हो जाता है, लेकिन इसको ठीक करने का हमने कहा यही रास्ता है कि आप विड्रॉल करें और पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उसके साथ चलें। तो उसके नाते आशीष सिंगटा जी विद्यार्थी परिषद में लंबे समय तक काम करते रहे, एल एल एम तक उन्होंने पढ़ाई की है, विद्यार्थी परिषद के पाँच साल वो पूर्णकालिक रहे, एच पी यूनिवर्सिटी में कैंपस के प्रेसिडेंट रहे, उन्होंने काम किया है। उसके नाते कुछ लोगों की इच्छा थी कि उनको टिकट मिले, नौजवान है, पढ़ा लिखा है, उसके नाते नहीं मिला तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हमारे बहन को जहाँ से टिकट मिला है, हमारे साथी हैं, पार्टी की वो भी कार्यकर्ता है और जिला परिषद की पूर्व सदस्य रही है रीना कश्यप जी। तो आज उन्होंने विड्रॉल किया है आशीष सिंगटा जी ने और पार्टी के साथ चलने का निर्णय लिया है। हमारे स्थानीय कार्यकर्ता इस चुनाव प्रचार की बागडोर को संभाले हुए हैं और उनके साथ साथ हमारे अन्य लीडर्स इस जिला के जहां काम में लगे हुए हैं। आने वाले समय में प्रचार के लिए मुख्यमंत्री जी यहाँ पर आएंगे और उसके साथ छोटी बड़ी सभाएं चलती रहेंगी और जहां तक चुनाव का जीतने का विषय है, जीत में कोई संशय नहीं है। हम दोनों विधानसभा क्षेत्रों में जहां उपचुनाव हो रहा है, लीड अच्छी आ जाए उसकी लड़ाई लड़ रहे हैं। चुनाव भारतीय जनता पार्टी प्रदेश की जनता के आशीर्वाद से, इन दोनों विधानसभाओं के कार्यकर्ताओं की मेहनत से हम लोग जीतेंगे और केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार के सहयोग से इन दोनों विधानसभाओं के क्षेत्र के विकास को हम लोग आगे बढ़ाएंगे।
आज सत्ती जी कह रहे हैं कि मुख्य स्टार प्रचारक तो मुख्यमंत्री ही होंगे और इन्होंने पच्छा-, धर-, पच्छाद के साथ साथ धर्मशाला की भी बात की है कि दोनों जगह का चुनाव तो ये जीतेंगे ही, लेकिन इनकी लड़ाई लीड का मार्जिन बढ़ाने के लिए है। आज सत्ती जी, धर्मशाला के बारे में एक बात करना चाहूंगा, आपसे पूछना चाहूंगा, वहां भी एक चौधरी हैं जो जिन्होंने पार्टी, आपके ही पार्टी के कार्यकर्ता थे, उन्होंने भी आजाद प्रत्याशी के तौर पर नामांकन किया है, क्या उनके साथ कोई मान मनोबल की बात नहीं हुई?
ऐसा है, भारतीय जनता पार्टी लोकतांत्रिक ढंग से हर व्यक्ति से बात करती है। हमने जितने लोग भी हमारे, अ, जिनको लगता था हमें टिकट मिलना चाहिए लेकिन दाएं बाएं हैं, वो खड़े चाहे नहीं खड़े, सब लोगों से स्वयं बातचीत मुख्यमंत्री जी भी कर रहे हैं, की भी है, और बाकी सब लीडर्स भी वहाँ लगे हुए हैं। कुछ लोग मान जाते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं, तो ये भी एक लोकतंत्र का ही हम लोग हिस्सा कह सकते हैं कि आदमी अपनी मर्जी की बात कर सकता है। तो उसके नाते वहाँ पर राकेश चौधरी जी हैं, तो यहाँ दयाल प्यारी है, इनसे भी बातचीत हुई, हमने पार्टी के साथ चलने का इनसे निवेदन किया। उन्होंने कहा कि हम लोग आएंगे, लेकिन आज नहीं विड्रॉल हुआ। अब उनकी मर्जी, हम तो बात ही कर सकते हैं और हम लोगों ने की है, हमारे सब लोगों ने, लीडरों ने की है उसे।
क्या पार्टी स्तर पर इन बागियों का कोई डेंट नहीं मानते हैं आपके, आपके प्रत्याशी को पड़ेगा?
नहीं, छोटा मोटा नुकसान इन चीज़ों का होता है, लेकिन हम लोग मार्जिन में पार्टी को इतना आगे बढ़ा चुके हैं कि जो छोटा मोटा नुकसान होगा, मैं तो ये मानता हूँ एक वोट का भी नुकसान क्यों हो, और नहीं जाना चाहिए छोड़ करके। अपने परिवार का कोई व्यक्ति बिछड़ता है तो उससे दुख तो लगता है, लेकिन भावनाओं में बह करके परिवार, पार्टी और समाज नहीं चलता है। निर्णय हाई कमांड के माध्यम से होता है, परिवार के मुखिया के माध्यम से होता है, उसको मानना पड़ता है। तो उसके नाते उन्होंने नहीं माना, वो चुनाव लड़ रहे हैं, अब उन्होंने अपनी मर्जी की है तो उनकी इच्छा है।
आ, आपने Live Times TV से बात की सत्ती जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर राजीव सैजल, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Times TV के फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।